सो हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग फाइंड आउट करेंगे potential energy of dipole जब उसको यूनिफॉर्म electric field में रखा जाता है। तो हम लोग जान देख रहे हैं यहाँ पे कि एक यूनिफॉर्म electric field है जिसका डायरेक्शन कुछ इस तरफ से दिया हुआ है और यहाँ पर एक dipole प्लेस किया गया है जो कि electric field के साथ में थीटा अगर एंगल बना रहा हो तो उस कंडीशन में इसके पास कितना potential energy होगा, इसका एक्सप्रेशन निकालेंगे हम लोग। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि एनर्जी का एक्सप्रेशन को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग को पहले वर्क डन के बारे में बात करना पड़ेगा। सो वर्क डन बराबर क्या होता था, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट जो होता था वही वर्क डन होता था। बट इन दिस केस यहाँ पर चूंकि यहाँ पे फोर्स नहीं टॉर्क एक्ट कर रहा है, है ना, क्योंकि यहाँ पर माइनस क्यू चार्ज था और यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज है इस dipole का। ठीक है, तो उस कंडीशन में हमारा इस तरफ माइनस क्यू में इस तरफ लगेगा हमारा फोर्स और इस तरफ जस्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में लगने वाला, तो इस वाले कंडीशन के कारण यहाँ पे टॉर्क लगेगा। तो टॉर्क के कारण यहाँ पर जो हमारा वर्क डन होगा वो कितना हो जाएगा, टॉ वेक्टर, ठीक है, और डॉट यहाँ पर इसमें एंगल में चेंज आएगा, ये डी थीटा, यहाँ पर जहाँ पे एस वेक्टर था वहाँ पर थीटा वेक्टर हो जाएगा हमारे पास में। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग small work done find out करना चाहते हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये जो टॉर्क है वो चेंज होता हुआ टॉर्क है। ठीक है, जैसे जैसे जब चूंकि हम लोग टॉर्क का फॉर्मूला क्या जानते हैं, ये होता था पी ई साइन थीटा। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि थीटा पे डिपेंड कर रहा है, थीटा जैसे जैसे चेंज होगा टॉर्क भी चेंज होगा, तो इसीलिए हम लोग small work done find out करेंगे। ठीक है, तो small work done is equal to क्या हो जाएगा, tau vector into d theta vector. अब यहाँ पर अगर हम लोग ध्यान से देखें तो यहाँ पर जो टॉर्क का डायरेक्शन है वो अगर right hand thumb rule use करें तो वो जस्ट इनवर्ड की तरफ है। ठीक है, लेकिन वहीं पर अगर हम डी थीटा देखें तो डी थीटा मतलब क्या, यहाँ पर हम लोग स्मॉल एंगल से इसको मूव करा रहे हैं जस्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो डी थीटा जो है वो आउटवर्ड है, तो इन दोनों के बीच का जो डायरेक्शन है हमारा वो कितना है, 180 डिग्री है, क्योंकि टॉर्क अंदर की तरफ एक्ट कर रहा है और हमारे पास में डी थीटा जो है वो बाहर की तरफ है। ठीक है, कैसे निकाला है, राइट हैंड थंब रूल याद रखना है। तो उस कंडीशन में यहाँ पर इन दोनों के बीच का जो एंगल हो जाएगा, चूंकि डॉट प्रोडक्ट है, अगर इसको खोलेंगे हम तो क्या हो जाएगा, tau into d theta into cos 180 degree हो जाएगा। ठीक है, जैसे ही 180 डिग्री का वैल्यू पुटअप करेंगे हम लोग यहाँ पे, तो ये बन जाएगा हमारे पास minus of tau d theta, ये डी डब्ल्यू के बराबर में हमारा आ गया। ठीक है, अब हम लोग जानते हैं कि बाय डेफिनेशन, बाय डेफिनेशन हमारे पास में क्या है कि जो चेंज इन potential energy होता है वो नेगेटिव ऑफ वर्क डन होता है। तो जब हम लोग यहाँ पे वर्क डन का वैल्यू पुटअप करेंगे तो minus of minus tau d theta आ जाएगा, ये नेगेटिव कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा ये पॉजिटिव टाउ डी थीटा। अब हम लोग को टोटल एनर्जी फाइंड आउट करना है, change in potential energy find out करना है, जब इसको हम लोग थीटा वन से थीटा वन एंगल से थीटा टू एंगल में मूव कर रहे होंगे, तो इस कंडीशन में जो POTENTIAL ENERGY होगा हमारा वो क्या होगा, इंटीग्रेशन होगा इस कंप्लीट का। ठीक है, तो इसको हम लोग क्या लिख देंगे, integration of d u ठीक, यहाँ पर फिर अगेन इंटीग्रेट करेंगे थीटा वन से लेकर थीटा टू के लिए, ठीक है। तो इस वाले कंडीशन में अगर इंटीग्रेट करेंगे तो अब वैल्यू पुटअप करें हम लोग theta one theta two, tau का वैल्यू क्या हो जाएगा P E sine theta d theta. अगर इसको आगे हम लोग इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ पे पी ई बाहर आ जाएगा और इंटीग्रेशन होगा साइन थीटा डी थीटा, जहाँ पर थीटा वन से लेकर थीटा टू हमारा लिमिट होगा। अब यहाँ से u बराबर क्या आ जाएगा पी ई, यहाँ पर साइन थीटा डी थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है माइनस ऑफ कॉस थीटा, तो ये माइनस कॉस थीटा हो जाएगा थीटा टू थीटा वन। अब यहाँ पर इस नेगेटिव को अगर हम लोग बाहर कर दें या फिर हाँ इसको बाहर कर देते हैं हम लोग, तो ये बनेगा कॉस थीटा, पहले अपर लिमिट पुट करेंगे तो ये बन जाएगा cos theta two minus cos theta one. ये किसके बराबर आ गया हमारा चेंज इन potential energy आ रहा है, ठीक है। अब चेंज इन potential energy ही ये होगा, ठीक है, जब थीटा वन से थीटा टू जा रहा है तो यहाँ पर u final minus u initial के बराबर ही आ गया इतना। इसको थोड़ा सा और अगर हम लोग सिंप्लीफाई करें तो आ जाएगा u final minus u initial is equal to negative of P E cos theta two minus cos theta one. इस माइनस को अगेन अंदर भेज दे तो ये क्या हो जाएगा P E cos theta one minus minus plus cos theta two बन जाएगा ये। अब यहाँ से अगर हम लोग कंपेयर करें, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे potential energy find out कर रहे हैं। तो जब भी potential energy हम लोग यहाँ पे जब भी हम लोग देखते हैं potential energy का जो टर्म होता है वो चेंज इन potential energy देता है। तो potential energy जो है वो कैसे फाइंड आउट करते हैं किसी भी पॉइंट का, जब हम लोग एक रेफरेंस पॉइंट लेते हैं जहाँ पर कि उसका पोटेंशियल जीरो होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग अर्थ के बारे में बात, ग्रेविटी के बारे में बात करें तो जैसे अर्थ को हम लोग ले लें कि अर्थ के सरफेस से पोटेंशियल जीरो है, फिर हम लोग उसके रेफरेंस में जो पोटेंशियल है वो फाइंड आउट करते थे। तो वैसे ही यहाँ पर एक रेफरेंस लेना होगा इनिशियल जिसको कि जीरो मानेंगे हम। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि potential energy जो स्टार्टिंग में था वो जीरो था, तो ये यू इनिशियल जो हो जाएगा जिसके कॉरेस्पॉन्डिंग कौन है P E cos theta one, इसको अगर हम लोग जीरो के कॉरेस्पॉन्डिंग मान लें तो यहाँ से हमारा जो कॉस थीटा वन आ जाएगा वो जीरो आ जाएगा, तो थीटा वन जो आ जाएगा वो पाई बाई टू आ जाएगा। तो हम लोग यहाँ क्या ले रहे हैं कि थीटा वन जब पाई बाई टू होगा तो उस कंडीशन में जो हमारे पास में जो रेफरेंस के लिए हम लोग ले रहे हैं कि थीटा पाई बाई टू पे जो potential energy होगा वो जीरो होगा। तो फिर यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं कि थीटा टू को थीटा एज्यूम कर लें और जो फाइनल है वो उस पॉइंट का पोटेंशियल होगा। तो इन सारे वैल्यूज को अगर पुटअप करेंगे हम लोग यहाँ पे तो हम लोग को मिलेगा u is equal to minus of यहाँ पर क्या मिल जाएगा, ये <clears throat> माइनस साइन यहाँ पे जैसे पुटअप किए हम लोग ये माइनस है, ये आ जाएगा हम लोग के पास में ये कंप्लीट टर्म पी ई, यहाँ पे कॉस थीटा वन जैसे ही हम लोग पुट करेंगे पाई बाई टू ये जीरो बन जाएगा, तो zero minus cos theta two और यहाँ पर जो मिलेगा u is equal to minus of P E cos theta two, और ये हमारे पास में ये potential energy का एक्सप्रेशन आ जाएगा। तो आई होप कि ये सब समझ में आया हो और कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.